इसका मतलब यह है कि आपका जो मेन अटेंप्ट होगा तभी का स्कोर आपका कंचिडर किया जाएगा आपका अगर score अगर आप दे देते हो तो री एक प्रस्कोर वह क्याक्यलेट नहीं करेंगे इसका मतलब आपका जो first attempt होगा that is gonna be the most important attempt for you पहले ऐसा हो था था कि आप थीन attempt हो तीन अटेंप्ट का यह क्या करेंगे बेस्ट आप तू ले ले लेते थे अब इन्होंने ऐसा नहीं बोला है तो ये थोड़ा सा मेरी ख्याल से competition बढ़ाने वाला काम है तो अभी आप कहेंगे कि सर मैं retake क्यों करूँगा आपको retake देना है to get into cages हो मैं और colleges like exam b और जो बाकिके colleges है जो actually तुमारा NMAT accept करते हैं उनके लिए better होगा दूसरी चीज ऐसी है कि अगर मैं cages हो मैं भी देखता हूँ लास्टेर cages हो मैंने पहले बारी accept कर रहा था तुमारा NMAT बट उसका cutoff quite high था 225 था तो यह बार मैं expert कर देख सरी हो 235 भी हो सकता है you never know so the first thing first that you need to understand कि अगर आपको NMAT के लिए चलना है तो इसको थोड़ा सा हलके में नहीं ले सकते हो कि पहले बच्चे कहा है कि चलना ठीके में पहले attempt दूँगा में थोड़ा गौज कर लूँगा समझ लूँगा इसके बाद थोड़ा improve करके में second attempt में अपना score scale up कर दूँगा but वो liberty हमें इस बारी नहीं मिलेगी the first thing that we need to understand is that अगर हमें NMAT का attempt देना है और NMIMS को target करना है सर्फ first attempt has to be something which is going to be really really scoring right second attempt में अगर आपना score और ज़दा बढ़ जाता है which is okay but अगर आप पहले attempt में ही अगर आप 250-270 अगर आप manage कर लेते हो you will be in a great profit now इसलिए your preparation from now onwards for NMAT has to be really really intact मतलब आपको इतना सही पढ़ना है कि भाई मेरे mocks में 260-270 आजाए C2C के जो mocks है जो हमारे topper से last है 275-277 यह बच्चों ने यह mocks दिये है reviews are amazingly good if you give these mocks real level NMAT mocks so that you can be confirmed कि यारी नो मेरा इतना तो बनी जाएगा अपका score close way होगा plus minus 5-6 marks होगा जहां तक C2C का mocks and NMAT का actual paper is concerned along with that when you enroll in the program with C2C mentors entire strategy will be given to you पूरी strategy आपको बताया जाएगी question selection कैसे करना है question को छोड़ना कैसे है कौन से topic को जादा weightage देना है जैसे vocabulary है vocabulary कुछ मैनों से राधर कुछ सालों से नहीं आता है NMAT में geometry भी absent है so you need to understand कि यार मैं वही चीजे करूं जो important है और उस चीजों को राधर उस segment को topics को अगले तीन मेने में अगले दो मेने में revise करकर के practice करकर के मैं इतना अपना stand strong बनाओ के मौक में मेरा 200-270 मुझे दिखना चाहिए 250 मुझे दिखना चाहिए अगर मुझे वो दिखेगा मैं सीधा एक पहला attempt अपना लूँगा and that is gonna be my final attempt but this is good why this is good because यह competition थोड़ा कम भी कर सकता है because बहुत सारे बच्चे सेकंड अट में बहुत जोर लगा देते और उनका score वहाँ पर चले जाता था but अभी यह जो NMMS ने करा है मेरे खाल से यह better है because जो बच्चे लोग पहली बारी देंगे और अच्छे से देंगे मेरे खाल से उनका जो score होगा वो matter करेगा a lot देखने की चीज़े है एक तो आप बोल सेकते हो कि you know what this is not a good thing but देखा जाये तो it's a good thing अगर आप जानते हो how to beat the competition right because मैंने बहुत uncertainty दी किसी ने एक बार दे दिया second time यार उसका दिन अच्छा था तो उसका score फट करके बढ़ गया वो आपसे आगे चला गया third time और उसने जाधा score ले लिया तो मैंने देखा है बच्चे 240-220-250-250-250-280 तक जाते हुए मैंने बच्चों को देखा है as I am when they went ahead तो वैसे देखा जाये तो it's good thing बढ़ा आपको थोड़ी महनत भी जाता लगेगी आपको practice थोड़ी अच्छे से करने पड़ेगी cut-off के बारे में मुझे लगता है थोड़े से यह down होगे इस बारी because last year कैसा था बच्चों लोग जब महनत करते थे 2-3-3 attempt देते थे तो बच्चों का score up हो जाता था मुझे लगत की cut-off can go slightly down so that can also actually work in your favor. तो यह थोड़ा shocking था but यह change है, we have to live with it, change is the only constant. So guys if you want to get trained by the NMAT toppers, if you want to get trained by students who are currently studying in NMIMS, you can enroll with C2C Mentors, यह जो बच्चे हैं भाप को mentor करेंगे, they will be helping you to solve NMAT life mock, they will be helping you to develop NMAT strategy so that you can score round about 260 plus plus we have a non-CAT batches launch this weekend, you can join us if you want to join us, for more details you can contact my team or the number given in the description and you will be getting all the support so if you are looking for NMAT as an option be very well aware about this news, it's important, okay that's it from my side, by the way NMAT के strategy के videos, NMAT के important topics के videos, यह कैसे आपको impact हादेगा, क्या हुरगा I say, both the videos are lined up for you guys, so if you are new to my channel kindly subscribe and hit that bell icon so that you know, whenever I am live, whenever I am talking about NMAT, you guys can understand and you guys can stay updated with NMAT news, thank you, bye-bye you